हेलो बच्चों, आज हम वितान भाग दो पाठ्यपुस्तक में संकलित अतीत में दबे पाँव गद्य का अध्ययन करेंगे। ये गद्य में हड़प्पा, मोहनजोदड़ो आदि जो प्राचीन सभ्यता है, अभी हमारे सामने नहीं है, कुछ साल पहले नष्ट हो गई है, उनके बारे में जानकारी है। अभी भी मोहनजोदड़ो और हड़प्पा प्राचीन भारत के ही नहीं, दुनिया के दो सबसे पुराने नियोजित शहर माने जाते हैं। ये सिंधु घाटी सभ्यता के परवर्ती यानी कि परिपक्व दौर के शहर है। खुदाई में और शहर भी मिले हैं, लेकिन मोहनजोदड़ो ताम्रकाल के शहरों में सबसे बड़ा है। वह सबसे उत्कृष्ट भी है। व्यापक खुदाई यहीं पर संभव हुई। बड़ी तादाद में इमारतें, सड़कें, धातु पत्थर की मूर्तियाँ, चाक पर बने चित्रित भांडे, मुहरे, साजो सामान और खिलौने आदि मिले। सभ्यता का अध्ययन संभव हुआ। उधर सैकड़ों मील दूर हड़प्पा से ज़्यादातर साक्ष्य रेल लाइन बिछने के दौरान विकास की भेंट चढ़ गए। मोहनजोदड़ो के बारे में धारणा है कि अपने दौर में वह घाटी की सभ्यता केंद्र रहा होगा, यानी एक तरह की राजधानी। माना जाता है यह शहर 200 एकड़ क्षेत्र में फैला था। आबादी कोई पच्चीस हजार थी। जाहिर है पाँच हजार साल पहले यह आज के महानगर की परिभाषा को भी लांघता होगा। दिलचस्प बात यह है कि सिंधु घाटी मैदान की संस्कृति थी, पर पूरा मोहनजोदड़ो छोटे मोटे टीलों पर आबाद था। ये टीले प्राकृतिक नहीं थे, कच्ची और पक्की दोनों तरह की ईंटों से धरती की सतह को ऊंचा उठाया गया था ताकि सिंधु का पानी बाहर पसर आए तो उससे बचा जा सके। मोहनजोदड़ो की खूबी यह थी कि इस आदिम शहर की सड़कों और गलियों में आप आज भी घूम फिर सकते हैं। यहाँ की सभ्यता और संस्कृति का सामान भले अजायब घरों की शोभा बढ़ा रहा हो, शहर जहाँ था अब भी वही है। आप इनकी किसी भी दीवार पर पीठ टिकाकर सुस्ता सकते हैं, वह एक खंडहर क्यों न हो। किसी घर की देहरी पर पांव रखकर आप सहसा सहम सकते हो। रसोई की खिड़की पर खड़े होकर उसकी गंध महसूस कर सकते हो, या शहर की किसी सुनसान मार्ग पर कान देकर उस बैलगाड़ी की रुनझुन सुन सकते हैं जिसे आपने पुरातत्व की तस्वीरों में मिट्टी के रंग में देखा है। सच है कि यहाँ किसी आंगन की टूटी फूटी सीढ़ियाँ अब आपको कहीं नहीं ले जाती, वे आकाश की तरफ अधूरी रह जाती है। लेकिन उन अधूरे पायदानों पर खड़े होकर अनुभव किया जा सकता है कि आप दुनिया की छत पर है।
यहाँ से आप इतिहास को नहीं, उसके पार झांक रहे हैं। सबसे ऊंचे चबूतरे पर बड़ा बौद्ध स्तूप है, मगर यह मोहनजोदड़ो की सभ्यता के बिखरने के बाद एक जीर्ण शीर्ण टीले बन गया है। कोई 25 फुट ऊंचे चबूतरे पर 26 सदी पहले बनी ईंटों के दम पर स्तूप को आकार दिया गया। चबूतरे पर भिक्षुओं के कमरे भी है। 1922 में जब राखलदास बनर्जी यहाँ आए, तब ये इसी स्तूप की खोजबीन कर, करना चाहते थे। इसके इर्द गिर्द खुदाई शुरू करने के बाद उन्हें इल्हाम हुआ कि यहाँ ईसा पूर्व के निशान है। भारतीय पुरातत्व संरक्षण के महानिदेशक जॉन मार्शल ने निर्देश पर खुदाई का व्यापक अभियान शुरू हुआ। धीमे धीमे यह खोज विशेषज्ञों को सिंधु घाटी सभ्यता की देहरी पर ले आई। इस खोज ने भारत को मिस्र और मेसोपोटामिया यानी कि इराक के प्राचीन सभ्यताओं के समकक्ष ला खड़ा किया। दुनिया की प्राचीन सभ्यता होने के भारत के दावे को पुरातत्व का वैज्ञानिक आधार मिल गया। पर्यटक बंगले से एक सर्पिल पगडंडी पार कर हम सबसे पहले इसी स्तूप पर पहुंचे। पहली ही झलक ने हमें अपलक कर दिया। इसे नागर भारत का सबसे पुराना लैंडस्केप कहा गया। यह शायद सबसे रोमांचक भी है। न आकाश बदला है न धरती, पर कितनी सभ्यताएं, इतिहास और कहानी बदल गई। इस ठहरे हुए दृश्य में हजारों साल से लेकर पल भर पहले तक की धड़कन बसी हुई है। इसे देखकर सुना जा सकता है, भले ही किसी जगह के बारे में हमने कितना पढ़ा सुना रखा हो, तस्वीरें या वृत्तचित्र देखे हो। देखना अपनी आंख से देखना है, बाकी सब आंख का झपकना है। जैसे यात्रा अपने पांव चलना है, बाकी सब तो कदम ताल है। मौसम झाड़े का था, पर दोपहरी की धूप बहुत कड़ी थी। सारे आलम को जैसे एक फीके रंग में रंगने की कोशिश करती हुई। यह इलाका राजस्थान से बहुत मिलता जुलता है। रेत के टीले नहीं है, खेतों का हरापन यहाँ है, मगर बाकी वही खुला आकाश, सुना परिवेश, धूल, बबूल और ज़्यादा ठंड, ज़्यादा गर्मी। मगर यहाँ की धूप का मिजाज जुदा है। राजस्थान की धूप पारदर्शी है, सिंधु की धूप चौघियाती है। तस्वीर उतारते वक्त आप कैमरे में जरूरी पुर्जे न घुमाए तो ऐसा जान पड़ेगा जैसे दृश्य के रंग ही उड़ गए हो।
पर इसमें एक फ़ायदा हुआ, हमें हर दृश्य पर नज़रें दोबारा फिरानी पड़ती। इस तरह बार बार निहारे तो दृश्य जेहन में ऐसे ठहरते मानो तस्वीर देखकर उसकी याद ताज़ा करने की कभी ज़रूरत ना पड़े। स्तूप वाला चबूतरा मोहनजोदड़ो के सबसे खास हिस्से के एक सिरे पर स्थित है। इस हिस्से को पुरातत्व के विद्वान गढ़ कहते हैं। चार दीवारी के भीतर ऐतिहासिक शहर के सत्ता केंद्र अवस्थित होते थे, चाहे वह सत्ता राजसत्ता हो या धर्म सत्ता। बाकी शहर गढ़ से कुछ दूर बसे होते थे। क्या यह रास्ता भी दुनिया को मोहनजोदड़ो ने दिखाया? सभी अहम और अब दुनिया भर के प्रसिद्ध इमारतों की खंडहर चबूतरे के पीछे यानी पश्चिम में है। इनमें प्रशासनीय इमारतें, सभा भवन, ज्ञानशाला और कोठार है। वह अनुष्ठानिक महाकुंड भी है जो सिंधु घाटी सभ्यता के अद्वितीय वास, वास्तु कौशल को स्थापित करने के लिए अकेला ही काफ़ी माना जाता है। असल में यहाँ यही एक निर्माण है जो अपने मूल स्वरूप के बहुत नज़दीक बचा रह सका है। यानी बाकी इमारतें इतनी उजड़ी हुई है कि कल्पना और बरामद चीज़ों के जोड़ने से उनके उपयोग का अंदाज़ा भर लगाया जा सकता है। नगर नियोजन की मोहनजोदड़ो अनूठी मिसाल है। इस कथन का मतलब आप बड़े चबूतरे के नीचे की तरफ़ देखते हुए सहज ही भाप सकते हैं। इमारतें भले खंडरों में बदल चुकी हो, मगर शहर की सड़कों और गलियों के विस्तार को स्पष्ट करने के लिए ये खंडर काफ़ी है। यहाँ की कमोवेश सारी सड़कें सीधी है या फिर आड़ी। आज वास्तुकार इसे ग्रिड प्लान कहते हैं। आज की सेक्टर मार्को कॉलोनियों में हमें आड़ा सीधा नियोजन बहुत मिलता है, लेकिन वह रहन सहन को नीरस बनाता है। शहरों में नियोजन के नाम पर भी हमें अराजकता ज़्यादा हाथ लगती है। ब्रासीलिया या चंडीगढ़ और इस्लामाबाद ग्रिड शैली के शहर है जो आधुनिक नगर नियोजन के प्रतिमान ठहराए जाते हैं। लेकिन उनकी बसावट शहर के खुद विकसने का कितना अवकाश छोड़ती है, इस पर बहुत शंका प्रकट की जाती है। मोहनजोदड़ो की साक्षर सभ्यता एक सुसंस्कृत समाज की स्थापना थी, लेकिन उनमें नगर नियोजन और वास्तुकला की आखिर कितनी भूमिका थी। स्तूप वाले चबूतरे के पीछे घट और ठीक सामने उच्च वर्ग की बस्ती है।
उसके पीछे पाँच किलोमीटर दूर सिंधु बहती है, सिंधु नदी। पूरब की इस बस्ती से दक्षिण की तरफ नज़र दौड़ाते हुए पूरा पीछे घूम जाए तो आपको मोहनजोदड़ो के खंडर हर जगह दिखाई देंगे। दक्षिण में जो टूटे फूटे घरों का जमघट है, वह कामगारों की बस्ती है। कहा जा सकता है इतर वर्ग की संपन्न समाज में वर्ग भी होंगे, लेकिन क्या निम्न वर्ग यहाँ नहीं था? कहते हैं निम्न वर्ग के घर इतनी मजबूत सामग्री के नहीं हो रहे होंगे कि पाँच हजार साल टिक सके। यानी आप यहाँ देख सकते हो जो मोहनजोदड़ो सभ्यता है, मीन्स जो शहर बसा था, वहाँ पर उच्च वर्ग का इलाका अलग था और जो कामगार बस्ती थी यानी निम्न वर्ग, उनका भी अलग इलाका था। यानी उनके मकान पक्के नहीं होंगे, इसलिए अभी सबूत छोड़े हुए नहीं है। उनकी बस्तियां और दूर रही होगी। यह भी है कि सौ साल में अब तक इस इलाके के एक तिहाई हिस्से की खुदाई ही हो पाई थी। अब यह भी बंद हो चुकी है। हमें पहले स्तूप के टीले से महाकुंड के विहार की दिशा में उतरे। दाईं तरफ एक लंबी गली दिखती है, इसके आगे महाकुंड है। पता नहीं सायास है या संयोग कि धरोहर के प्रबंधकों ने उस गली का नाम देवमार्ग यानी डिबेनिया स्ट्रीट रखा था। माना जाता है कि उस सभ्यता में सामूहिक स्थान किसी अनुष्ठान का अंश होता था। कुंड करीब 40 फुट लंबा और 25 फुट चौड़ा है। गहराई सात फुट है। कुंड में उत्तर और दक्षिण में सीढ़ियाँ उतरती है। इसके तीन तरफ साधुओं के कक्ष बने हुए हैं। उत्तर में दो, पांत में आठ स्थान स्नानघर है। उसमें किसी का द्वार दूसरे के सामने नहीं खुलता। सिद्ध वास्तुकला का यह भी एक नमूना है। इस कुंड में खास बात पक्की ईंटों का जमाव है। कुंड का पानी रिस न सके और बाहर का अशुद्ध पानी कुंड में न आए, इसके लिए कुंड के तल में और दीवारों पर ईंटों के बीच चूने और चिरोड़ी के घारे का इस्तेमाल हुआ है। पार्श्व की दीवारों के साथ दूसरी दीवार खड़ी की गई है, जिसमें सफ़ेद डामर का प्रयोग किया है। कुंड के पानी के बंदोबस्त के लिए एक तरफ कुआं है। दोहरे घेरे वाला यह अकेला कुआं है।
इसे भी कुंड के पवित्र या अनुष्ठान होने का प्रमाण माना गया है। कुंड से पानी को बाहर बहाने के लिए नालियाँ हैं। इनकी खासियत यह है कि ये भी पक्की ईंटों से बनी है और ईंटों से ढकी भी है। पक्की और आकार में समरूप धूसर ईंटें तो सिंधु घाटी सभ्यता की विशिष्ट पहचान मानी ही गई है। ढकी हुई नालियों का उल्लेख भी पुरातात्विक विद्वान और इतिहासकार जोर देकर करते हैं। पानी निकासी का ऐसा सुव्यवस्थित बंदोबस्त इससे पहले के इतिहास में नहीं मिलता। महाकुंड के बाद हमने गढ़ की परिक्रमा की। कुंड के दूसरी तरफ विशाल कोठार है। कर के रूप में हासिल अनाज शायद यहाँ जमा किया जाता था। इसके निर्माण रूप खासकर चौकड़ियों और हवादारी को देखकर ऐसा कयास लगाया गया है। यहाँ नौ नौ चौकड़ियों की तीन कतारें हैं। उत्तर में एक गली है जहाँ बैलगाड़ियों का जिसके प्रयोग के साक्ष्य मिलते हैं। ढुलाई के लिए आवागमन होता होगा। ठीक इसी तरह का कोठार हड़प्पा में भी पाया गया है। अब यह जगजाहिर है कि सिंधु घाटी के दौर में व्यापार ही नहीं, उन्नत खेती भी होती थी। बरसों यह माना जाता रहा कि सिंधु घाटी के लोग अन्न उपाजते नहीं थे, उसका आयात करते थे। नई खोज ने इस ख्याल को निर्मूल साबित किया है, बल्कि अब कुछ विद्वान मानते हैं कि वह मूलतः खेतीहर और पशुपालक सभ्यता ही थी। लोहा शुरू में नहीं था, पर पत्थर और तांबे की बहुतायत थी। पत्थर सिंध में ही था, तांबे की खानें राजस्थान में थी। इनके उपकरण खेती बाड़ी में प्रवेश किए जाते थे, जबकि मिस्र और सुमेर में चकमक और लकड़ी के उपकरण इस्तेमाल होते थे। इतिहासकार इरफान हबीब के मुताबिक यहाँ के लोग रबी की फसल लेते थे। कपास, गेहूँ, जौ, सरसों और चने की उपज के पुख्ता सबूत खुदाई में मिले। वह सभ्यता का तर युग था जो धीमे धीमे सूखे में ढल गया। विद्वानों का मानना है कि यहाँ ज्वार, बाजरा और रागी की उपज भी होती थी। लोग खजूर, खरबूजे और अंगूर उगाते थे। झाड़ियों में से बेर जमा करते थे। कपास की खेती भी होती थी। कपास को छोड़कर यानी सबके बीज मिले हैं और उन्हें परखा गया है। कपास के बीज तो नहीं, पर सूती कपड़ा मिला है। ये दुनिया में सूत के दो सबसे पुराने नमूने में से एक है। दूसरा सूती कपड़ा तीन हजार ईसा पूर्व का है, जो जॉर्डन से मिला। मोहनजोदड़ो में सूत की कताई बुनाई के साथ रंगाई भी होती थी। रंगाई का एक छोटा कारखाना खुदाई में माधव स्वरूप वस्त्र को मिला था। छालड़ी यानी लिनन और ऊन कहते हैं, यहाँ सुमेर से आयात होते थे, शायद सूत उनको निर्यात होता होगा। जैसा कि बाद में सिंध से मध्य एशिया और यूरोप को सदियों हुआ। प्रसंगवश मेसोपोटामिया के शिलालेखों में मोहनजोदड़ो के लिए मेलुहा शब्द का संभावित प्रयोग मिलता है। महाकुंड के उत्तर पूर्व में एक बहुत लंबी सी इमारत के अवशेष है। इसके बीचों बीच खुला बड़ा दालान है। तीन तरफ बरामदे हैं। इनके साथ कभी छोटे छोटे कमरे रहे होंगे। पुरातत्व के जानकार कहते हैं कि धार्मिक अनुष्ठानों में ज्ञानशालाएँ सटी हुई होती थी। उस नज़रिए से इसे कॉलेज ऑफ प्रिंस माना जाता जा सकता है। दक्षिण में एक और भव्य इमारत है। इसमें बीच खंभों वाला एक बड़ा हॉल है। अनुमान है कि यह राज्य सचिवालय, सभा भवन या फिर कोई सामूहिक केंद्र रहा होगा। गढ़ की चार दीवारी लांघकर हम बस्तियों की तरफ बढ़े। ये गढ़ के मुकाबले छोटे टीलों पर बनी है, इसलिए इन्हें नीचा नगर कहकर भी पुकारा जाता है। खुदाई की प्रक्रिया में टीलों का आकार घट गया है। कहीं कहीं वे फिर जमीन से जा मिले हैं और बस्ती के कुएँ लगता है जैसे मीनारों की शक्ल में धरती छोड़कर बाहर निकल आए हो। पूरब की बस्ती रईसों की बस्ती है। हालाँकि आज के युग में पूरब की बस्तियाँ गरीबों की बस्तियाँ मानी जाती है। मोहनजोदड़ो इसका उलट था, यानी बड़े घर, चौड़ी सड़कें, ज़्यादा कुएँ। मोहनजोदड़ो के सभी खंडहरों को खुदाई कराने वाले पुरातत्व का संक्षिप्त नाम दे दिया गया था, जैसे डीके यानी दीक्षित काशीनाथ की खुदाई। उसके नाम पर यहाँ दो हलके हैं। डीके क्षेत्र दोनों बस्तियों में सबसे महत्वपूर्ण है। शहर के मुख्य सड़क यानी फर्स्ट स्ट्रीट यहीं पर है। यह बहुत लंबी सड़क है, मानो कभी पूरे शहर को नापती हो। अब यह आधा मील बची है। इसकी चौड़ाई तैंतीस फुट है।
मोहनजोदड़ो से तीन तरह के वाहनों के साक्ष्य मिले हैं। इनमें सबसे चौड़ी बैलगाड़ी रही होगी। इस सड़क पर दो बैलगाड़ियाँ एक साथ आसानी से आ जा सकती है। यह सड़क वहाँ पहुँचती है जहाँ कभी बाजार था। इस सड़क के दोनों ओर घर थे, आ, लेकिन सड़क की ओर सारे घरों के सिर्फ पीठ दिखाई देती है, यानी कोई घर सड़क पर नहीं खुलता। उनके दरवाजे अंदर गलियों में हैं। दिलचस्प संयोग ये है कि चंडीगढ़ में ठीक यही शैली 50 साल पहले करबुजिए ने इस्तेमाल की। वहाँ भी कोई घर मुख्य सड़क पर नहीं खुलता। आपको किसी घर में जाने के लिए मुख्य सड़क से पहले सेक्टर के भीतर दाखिल होना पड़ता है, फिर घर की गली में और फिर घर में। क्या कार्बुजिए ने यह सीख मोहनजोदड़ो से ली? कहते हैं कविता में से कविता निकलती है। कलाओं की तरह वास्तुकलाओं में भी कोई प्रेरणा चेतन अवचेतन ऐसे भी सफर करती होगी। ढकी हुई नालियां मुख्य सड़क के दोनों तरफ समांतर दिखाई देती है। बस्ती के भीतर भी इसका यही रूप है। हर घर में एक स्नान घर है। घरों के भीतर से पानी या मेल की नालियां बाहर होदी तक आती है और फिर नालियों के जल से जुड़ जाती है। कहीं कहीं ये खुली है पर ज़्यादातर बंद है। स्वास्थ्य के प्रति मोहनजोदड़ो के बासिंदों के सरोकार का यह बेहतर उदाहरण है। बस्ती के भीतर छोटी सड़कें हैं और उस उनसे छोटी गलियां भी। छोटी सड़कें नौ से बारह फुट तक चौड़ी है। इमारतों से पहले जो चीज़ दूर से ध्यान खींचती है वह है कुओं का प्रबंध। ये कुएं भी पक्की हुई एक ही आकार की ईंट से बने हैं। इतिहासकार कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता संसार में पहली ज्ञात संस्कृति है जो कुएं खोदकर भूजल तक पहुंची। उनके मुताबिक केवल मोहनजोदड़ो में 700 से करीब कुएं थे। नदी, कुएं, कुंड, स्नानघर और बेजोड़ पानी निकासी। क्या सिंधु घाटी सभ्यता को हम जल संस्कृति कह सकते हैं? बड़ी बस्ती में पुरातत्व शास्त्री काशीनाथ दीक्षित के नाम पर एक हल्का डीकेजी कहलाता है। इसके घरों की दीवारें ऊंची और मोटी है।
मोटी दीवार का अर्थ यह लगाया जा सकता है कि उस पर शायद दूसरी मंजिल भी रही होगी। कुछ दीवारों में छेद है जो संकेत देते हैं कि दूसरी मंजिल उठाने के लिए शायद यह सहतीरों की जगह हो। सभी घर ईंट के हैं। एक ही आकार की ईंटें one by two by four के अनुपात की है। सभी भट्टी में पकी हुई। हड़प्पा से हटकर जहां पक्की और कच्ची ईंटों का मिला-जुला निर्माण उजागर हुआ है। मोहनजोदड़ो में पत्थर का प्रयोग मामूली हुआ। कहीं-कहीं नालियों की अनगढ़ पत्थरों से ढकी दिखाई दी। आपको जो तस्वीर में कुआं दिखाई दे रहा है, आपको लगेगा ये कुआं ऊपर की ओर क्यों है, लेकिन ये जमीन खोदने की वजह से कुआं ऊपर दिखाई दे रहा है। इन घरों में दिलचस्प बात यह है कि सामने की दीवार में केवल प्रवेश द्वार बना है, कोई खिड़की नहीं है। खिड़कियां शायद ऊपर की दीवार में रही हो, यानी दूसरी मंजिल पर। बड़े घरों के भीतर आंगन के चारों तरफ बने कमरों में खिड़कियां जरूर हैं। बड़े आंगन वाले घरों के बारे में समझा जाता है कि वहां कुछ उद्यम होता होगा, कुम्हारों का काम या फिर कोई धातु कर्म। हालांकि सभी घर खंडर है और दिखाई देने वाली चीज़ों से हम सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं। घर छोटे भी है और बड़े भी, लेकिन सब घर एक कतार में है। ज़्यादातर घरों का आकार तकरीबन तीस गुना बीस फुट का होगा। कुछ हिस्से दुगने तिगुने आकार के भी है। इनकी वास्तुशैली कमोवेश एक सी प्रतीत होती है। व्यवस्थित और नियोजित शहर में शायद इसका भी कोई कायदा नगरवासियों पर लागू हो। एक घर को मुखिया का घर कहा जाता है। इसमें दो आंगन और करीब बीस कमरे हैं। डीकेबी से हल्का आगे पूरब में है। दाढ़ी वाले याचक नरेश की मूर्ति इसी तरफ के एक घर से मिली थी। डीकेजी की मुख्य सड़क पर दक्षिण की ओर बढ़े तो डेढ़ फलांग की दूरी पर एच आर हल्का है। एच आर हल्का यानी हेरल्ड हरग्रीव्स के नाम से जाने जाते हैं। आ, सड़क उसे दो भाग में बांट देती है, जिन्होंने 1924-25 में राखलदास बनर्जी के बाद खुदाई करवाई थी एच आर ने।
यहीं पर एक बड़े घर में कुछ कंकाल मिले थे, जिन्हें लेकर कई तरह की कहानियाँ बनती रही। प्रसिद्ध नर्तकी शिल्प भी वहीं एक छोटे घर की खुदाई से निकला था। इसके बारे में पुरातत्वविद मार्टिमर व्हीलर ने कहा था कि संसार में इसके जोड़े की दूसरी चीज़ शायद ही होगी। यह मूर्ति अब दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में है। यहीं पर एक बड़ा घर है जिसे उपासना केंद्र समझा जाता है। इसमें आमने सामने की दो चौड़ी सीढ़ियाँ ऊपर की मंजिल की तरफ जाती है और अभी ऊपर की जो मंजिल है वो ध्वस्त हो गई है, यानी गिर गई है। पश्चिम में गढ़ी के ठीक पीछे माधव स्वरूप वस्त्र के नाम पर बी एस हिस्सा है। मैंने पहले भी कहा ये शॉर्ट नाम है बी एस एस ए। यहाँ वह रंगरेज का कारखाना भी लोग चाव से देखते हैं, जहाँ जमीन में ईंटों के घोल गड्ढे उभरे हुए हैं। अनुमान है कि इनमें रंगाई के बने बर्तन रखे जाते थे। दो कतारों में सोलह छोटे एक मंजिला मकान है। एक कतार मुख्य सड़क पर है, दूसरी पीछे की छोटी सड़क की तरफ है। सब में दो दो कमरे हैं। स्नान घर यहाँ भी सब घरों में है। बाहर बस्ती में कोई सामूहिक प्रयोग के लिए है। ये कर्मचारियों का या फिर कामगारों के घर रहे होंगे, क्योंकि छोटे छोटे घर है इसलिए अनुमान लगाया जा सकता है। मोहनजोदड़ो में कुओं को छोड़कर लगता है जैसे सब कुछ चौकोर या फिर आयतकार हो। नगर की योजना हो, बस्तियां, घर, कुंड, बड़ी इमारतें, ठप्पेदार मोहरे, चौपड़ का खेल हो, गोटियां हो, तोलने के बाट आदि सब। छोटे घरों में छोटे कमरे समझ में आते हैं, पर बड़े घरों में छोटे कमरे देखकर अचरज होता है। इसका एक अर्थ तो यह लगाया गया है कि शहर की आबादी काफ़ी रही होगी। दूसरी तरफ यह विचार सामने आया कि बड़े घरों में निचली मंजिल में नौकर चाकर रहते होंगे। ऐसा अमेरिकी नृतत्व शास्त्री ग्रेगरी पोसेल का मानना है। बड़े घरों के आंगन में चौड़ी सीढ़ियाँ हैं। कुछ घरों में ऊपर की मंजिल के निशान हैं, पर सीढ़ियाँ नहीं हैं। शायद यहाँ लकड़ी की सीढ़ियाँ रही हो जो कालांतर में नष्ट हो गई। संभव है ऊपर की मंजिल में ज़्यादातर खिड़कियाँ, झरोखे और साज सजा रही हो। लकड़ी का इस्तेमाल भी बहुत संभव है पूरे घर में होता हो। कुछ घरों में बाहर की तरफ सीढ़ियाँ के संकेत है। यहाँ शायद ऊपर और नीचे अलग अलग परिवार रहते होंगे। छोटे घरों की बस्ती में छोटी संकरी सीढ़ियाँ हैं, उनके पायदान भी ऊंचे हैं। ऐसा जगह की कमी की वजह से हो सकता है।
गौर किया कि मोहनजोदड़ो के किसी घर में खिड़कियों का या फिर दरवाजों पर छज्जों के चिन्ह नहीं है। गर्म इलाकों के ऊपर में छाया के लिए यह आम प्रावधान होता है। क्या उस वक्त यहाँ इतनी कड़ी धूप नहीं पड़ती होगी? मुझे मोहनजोदड़ो की जानी मानी मोहरों के पशु याद आए। शेर, हाथी या गेंडा इस मरुभूमि में हो नहीं सकते। क्या उस वक्त यहाँ जंगल भी थे? ये तथ्य स्थापित हो चुका है कि यहाँ अच्छी खेती होती थी। पुरातत्वी सिरिन रत्नागर का मानना है कि सिंधुवासी कुओं से सिंचाई कर लेते थे। दूसरे, मोहनजोदड़ो की किसी खुदाई में नहर होने के प्रमाण नहीं मिलते, यानी कि बारिश उस काल में काफ़ी होती होगी। क्या बारिश घटने और कुओं के अत्यधिक इस्तेमाल से भूतल जल भी पहुँच से दूर चला गया? क्या पानी के अभाव में यह इलाका उजड़ा और उसके साथ सिंधु घाटी की समृद्धि सभ्यता भी? मोहनजोदड़ो में उस रोज हवा बहुत तेज बह रही थी। किसी बस्ती के टूटे फूटे घर में दरवाजे या फिर खिड़की के सामने में हम गुजरे तो साए साए की ध्वनि में हवा की लय साफ पकड़ में आती थी। वैसे ही जैसे सड़क पर किसी वाहन से गुजरते हुए किनारे की पटरी के अंतरालों में रह रहकर हवा के लयबद्ध थपेड़े सुनाई पड़ते हैं। सुने घरों में हवा की लय और ज़्यादा गूंजती है, इतनी कि कानों का अंधेरा भी सुनाई दे। यहाँ एक घर से दूसरे घर में जाने के लिए आपको किसी घर से वापस बाहर नहीं जाना पड़ता। आखिर सब खंडहर है, सब कुछ खुला है, अब कोई घर जुदा नहीं है। एक घर दूसरे में खुलता है, दूसरा तीसरे में, जैसे पूरी बस्ती एक बड़ा घर हो। लेकिन घर एक नक्शा ही नहीं होता, हर घर का एक संस्कारमय आकार होता है, भले ही वह पाँच हजार साल पुराना घर क्यों न हो। हम में कमोवेश हर कोई पाँव आहिस्ता उठाते हुए एक घर से दूसरे घर में बेहद धीमी गति से दाखिल होना था, मानो मन में अतीत को निहारने की जिज्ञासा ही न हो। किसी अजनबी घर में अनधिकार चहलकदमी का अपराध बोध भी हो, जैसे किसी पराए घर में पिछवाड़े से चोरी छुपे घुस आए। सब जानते हैं यहाँ अब कोई बसने नहीं आएगा। लेकिन यह मोहनजोदड़ो के पुरातात्विक अभियान की ही खूबी थी कि मिट्टी में इंच दर इंच कंघी कर इस कदर शहर, उसकी गलियाँ और घरों को ढूंढा और सहेजा गया है कि यह सहसा हर वक्त आपके साथ रहता है। कल कोई यहाँ बसता था, ज़रूर यह आपकी सभ्यता परंपरा है, मगर घर आपका नहीं है। अनचाहे मुझे मोहनजोदड़ो की गलियों या फिर घरों में राजस्थान का ख्याल ना आए, ऐसा नहीं हो सकता। महज इसलिए नहीं कि पश्चिमी राजस्थान और सिंध जो गुजरात की दृश्यावली एक सी है। कई चीज़ है जो मुझे यहाँ से वहाँ जोड़ डालती है, जैसे हजारों साल पुराने यहाँ के खेत, बाजरे और ज्वार की खेती। मोहनजोदड़ो के घरों में टहलते हुए मुझे कुलधरा की याद आई। यह जैसलमेर के मुहाने पर पीले पत्थर के घर वाला एक खूबसूरत गाँव है। उस खूबसूरत में हर कदम एक गमी व्याप्त है। गाँव में घर है पर लोग नहीं है। कोई डेढ़ सौ साल पहले राजा के टकराव पर स्वाभिमानी गाँव का हर बासिंदा रातों रात अपना घर छोड़कर चला गया। दरवाजे असबाब पीछे लोग उठा ले गए। घर खंडर हो गए पर ठहे नहीं। घरों की दीवारें, प्रवेश और खिड़कियाँ ऐसी है जैसे कल ही बात हो। लोग निकल गए, वक्त वहीं रह गया। खंडरों ने उसे थाम लिया, जैसे सुबह लोग घरों से निकले हो और शायद शाम ढले लौट आने वाले हो। ये मैं जैसलमेर की बात कर रही हूँ। राजस्थान ही नहीं, गुजरात, पंजाब और हरियाणा में भी कुएँ, कुंड, गली कुच्चे, कच्ची पक्की ईंटों के कई घर भी आज वैसे मिलते हैं जैसे हजारों साल पहले हुए। जॉन मार्शल ने मोहनजोदड़ो पर तीन खंडों का एक विशद प्रबंध छपवाया था। उसमें खुदाई में मिली ठोस पहियों वाली मिट्टी की गाड़ी के चित्र के साथ सिंध में पिछली सदी में बसती जा रही ठीक उसी तरह की बैलगाड़ी का भी एक चित्रण प्रकाशित है। तस्वीर से उन्होंने एक सतत परंपरा का इजहार किया। हालाँकि कमानी या आरे वाले पहिए का आविष्कार बहुत पहले हो चुका था, जब मैं छोटा था। हमारे गाँव में भी लकड़ी वाले ठोस पहिए बैलगाड़ी में जुड़ते थे। दुल्हन पहली दफ़ा इसी बैलगाड़ी में ससुराल जाती थी। बाद में हमारे यहाँ भी बैलगाड़ी में आरे वाले पहिए जुटने लगे। अब तो उसमें जीप में उतारू पहिए लगते हैं। हवाई जहाज़ के उतारू पहिए बाजार में आने के बाद ऊँट गाड़ी का ही आविष्कार हो गया है। रेगिस्तान के जहाज से हवा के जहाज का यह ऐतिहासिक गठजोड़ है। हालाँकि कहना मुश्किल है कि दुल्हन की सवारी के रूप में बैलगाड़ी या ऊँट गाड़ी का अब वहाँ कभी इस्तेमाल होता होगा। हमारे मेजबान ने ध्यान दिलाया कि मोहनजोदड़ो का अजायब घर देखना अभी बाकी है। खंडहरों से निकल हम उस साबुत इमारत में जा आ गए, लेकिन प्रदर्शित सामान आपको खंडहरों से निकल आने का एहसास होने नहीं देता। अजायब घर छोटा ही है।
जैसे किसी कस्बाई स्कूल की इमारत हो। सामान भी ज़्यादा नहीं है। अहम चीज़ें कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन में है, जो मोहनजोदड़ो के खोदने से निकली है वो। यो अकेले मोहनजोदड़ो की खुदाई में निकली पंजीकृत चीज़ें ही संख्या पचास हज़ार से ज़्यादा है। मगर जो मुट्ठी भर चीज़ें यहाँ प्रदर्शित है, पहुँची हुई सिंधु घाटी की झलक दिखाने को काफ़ी है। काला पड़ गया गेहूँ, तांबे और कांसे के बर्तन, मोहरे, वाद्य, चाक पर बने विशाल मृतभांड, उन पर काले भूरे चित्र, चौपड़ की घोटियाँ, दिए, माप तोल पत्थर, तांबे का आईना, मिट्टी की बैलगाड़ी और दूसरे खिलौने, दो पाटन वाली चक्की, कंघी, मिट्टी के कंगन, रंग बिरंगी पत्थरों के मनकों वाला हार और पत्थर के औजार। अजायब घर में तैनात अली नवाज बताता है कि कुछ सोने के गहने भी यहाँ हुआ करते हैं जो चोरी हो गए। एक खास बात यहाँ कोई भी महसूस करेगा, अजायब घर में प्रदर्शित चीज़ों में औजार तो है पर हथियार कोई नहीं है। मोहनजोदड़ो क्या हड़प्पा से लेकर हरियाणा तक समूची सिंधु सभ्यता में हथियार उस तरह कहीं नहीं मिलते हैं जैसे किसी राजतंत्र में होते होंगे। यानी राजाशाही में जो हथियार होते हैं जैसे कि तीर हो, कमान हो, तलवारें हो, ऐसा यहाँ कहीं पर भी नहीं मिला। इस बात को लेकर विद्वान सिंधु सभ्यता में शासन या सामाजिक प्रबंध के तौर तरीके को समझने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ अनुशासन जरूरी था पर ताकत के बल पर नहीं। वे मानते हैं कोई सैन्य सत्ता शायद यहाँ न रही हो, मगर कोई अनुशासन जरूर था जो नगर योजना, वास्तुशिल्प, मुहर ठप्पों, पानी या साफ सफाई जैसी सामाजिक व्यवस्थाओं आदि में एक रूपांतर तक को कायम रखे हुए था। दूसरी बात जो सांस्कृतिक धरातल पर हिंदू घाटी सभ्यता को दूसरी सभ्यताओं से अलग ला खड़ा करती है, वह है प्रभुत्व या दिखावे के तेवर का नदारद होना। दूसरी जगहों पर राजतंत्र या धर्मतंत्र के ताकत का प्रदर्शन करने वाले महल, उपासना स्थल, मूर्तियाँ और पिरामिड आदि मिलते हैं। हड़प्पा संस्कृति में न भव्य राजप्रसाद मिले हैं, न मंदिर, न राजाओं और महंतों की समाधियाँ, कुछ नहीं मिला है।
यहाँ के मूर्ति शिल्प छोटे हैं और औजार भी। मोहनजोदड़ो के नरेश के सिर पर जो मुकुट है, शायद उससे छोटे सिरपेंच की कल्पना भी नहीं की जा सकती। और तो और उन लोगों की नावें बनावट में मिस्र की नावों होते हुए भी आकार में छोटी रही। आज के मुहावरे में कह सकते हैं कि वह लो प्रोफाइल सभ्यता थी, लघुता में भी महत्ता अनुभव करने वाली संस्कृति। मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर ही नहीं था, उसे साधनों और व्यवस्थाओं को देखते हुए सबसे समृद्ध भी माना गया है। फिर भी इसकी संपन्नता की बात कम हुई है तो शायद इसलिए कि उसमें भव्यता का आडंबर नहीं है। दूसरी वजह यह भी है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा पिछली सदी में ही उद्घाटित हो सके। उनकी अनुबुझ लिपि अभी भी सारे रहस्य अपने में छिपाई हुई है, यानी उनकी जो भाषा है वो अभी तक कोई समझ नहीं पाया है। सिंधु घाटी के लोगों में कला या सुरुचि का महत्व ज़्यादा था। वास्तुकला या नगर नियोजन ही नहीं, धातु और पत्थरों की मूर्तियाँ, मृदभांड, उन पर चित्रित मनुष्य, वनस्पति और पशु पक्षियों की छवियाँ, सुनिर्मित मुहरें, उन पर बारीकी से उत्कीर्ण आकृतियाँ, खिलौने, केश विन्यास, आभूषण और सबसे ऊपर सुघड़ अक्षरों का लिपि रूप सिंधु सभ्यता को तकनीक सिद्ध से ज़्यादा कला सिद्ध जाहिर करता है। एक पुरातत्ववेत्ता के मुताबिक सिंधु सभ्यता की खूबी उनका सौंदर्य बोध है, जो राजपोषित या धर्म पोषित न होकर समाज पोषित था। शायद इसलिए आकार की भव्यता की जगह उनमें कला की भव्यता दिखाई देती है। अजायब घर में रखी चीजें में कुछ सुइयाँ भी है। खुदाई में तांबे और कांसे की तो बहुत सारी सुइयाँ मिली थी। काशीनाथ दीक्षित को सोने की तीन सुइयाँ मिली, जिनमें एक दो इंच लंबी थी। समझा गया है कि यह बारीक कसीदाकारी में काम आती होगी। या करे नर्तकी के अलावा मोहनजोदड़ो के नाम से प्रसिद्ध जो दाढ़ी वाला नरेश की मूर्ति है, उनके बदन पर आकर्षक गुलकारी वाला दुशाला भी है। आज छापे वाला कपड़ा अचरज सिंध की खास पहचान बन गया है, पर कपड़ों पर छपाई का आविष्कार बहुत बाद का है। खुदाई में सुइयों के अलावा हाथी दांत और तांबे की सुई भी मिली। जानकार मानते हैं कि इनके शायद दरिया बुनी जाती थी। हालाँकि दरी का कोई नमूना या साक्ष्य हासिल नहीं हुआ है। वह शायद कभी हासिल न हो, क्योंकि मोहनजोदड़ो में अब खुदाई बंद कर दी गई है। सिंधु के पानी के रिसाव से क्षार और दलदल की समस्या पैदा हो गई है। मौजूदा खंडहरों को बचाकर रखना ही अब आप अपने आप में बड़ी चुनौती है।
यहाँ पर हमारे अतीत में दबे पाँव गद्य का अध्ययन पूरा होता है। धन्यवाद।